अगर आप मेरे चैनल पर न्यूँ है देटी सब्सक्राब तो माई चैनल और हिट दे बैल आइकन ताकि मेरे सारी वीडियो के अपडेट्स आपको टाप टो टो टाम मोडिफाइ हो जाए जब से इस घर में शिफ्ट हुए थे तो कुछ काम पैंडिंग थे तो हमने सोचा धा घर में शिफ्ट होने के बाद होने करेंगे लेकिन time Hी नहीं मिला तो आज की वीडियो में कुछ नए एडिशन होने वाले हैं मेरे घर में वही मैं आप लोग साथ शेयर करने वाली हूँ तो वीडियो को एंट देखिए यह हमारा सिटिंग रूम है जिसे हम मीटिंग्स के लिए अज आफिस भी यूज़ करते हैं लिंक में आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूगी एंट फैन इंस्टॉलेशन के लिए हम लोग ने अर्बन कमनी से टेक्निशन को बुलवाया था तो उन्होंने यहां पर बहुत अच्छे से इंस्टॉल कर दिया है इसके इलावा हमारे फॉयर एरिया में लाइट नहीं लगवाई भी थी हम लोगोंने तो यह लाइट पर पैंडिंग थी मुझे डिसाइड करना था कि कौन सी लाइट यहां पर लगवाना है तो वो डिसाइड करते करते हैं चलिए इस लाइट को अन्बॉक्स करते हैं तो यह एक ट्राक लाइट है जिसमें कि आपको फोर बल्ब्स मिलेंगे तो आइक्या पर मुझे कफे अफॉर्डेबल प्राइस पर दिख गया था बाकि इतना टाइम नहीं मेल रहा था कि शॉप पे जाके स्टोर करता हूं तो फा लाइट करना है तो इस ट्राक लाइट के लिए मैंने यह बल्ब्स नगवाए थे जो कि आपको सेट ओफ त्री मिटेंगे 349 रुपीज में एंडी बहुत एजली आप इंस्टॉल कर सकते हैं इस तरह से कुछ इंस्टॉलेशन जो है आप खुछ से भी कर सकते हैं इसका क्व जो लुक है वो बहुत अच्छा रहा है फॉयर एरिया का पहले मैं सोच रही थी कि यहां पर एक हैंगिंग लाइट करूंगी लेकिन बाद मुझे रेलाइस हुआ कि दोर की हाइट काफी साथा है तो लाइट जो है अच्छे से लग नहीं पाईगी यहां पर दिन आइडिस सेर्स पैकेजिंग और वुवन सेक, EPE फोर्म, एर बबल रैप और पीवीजी पैकेजिंग विच प्रोटेक्ट इट फॉम यहां प्रोटेक्ट इट फॉम बिग दामेज़ इसके साथ आपको शीशम वुड़न लेक्स मिलते हैं जिसे कि आप खुद डियाईवार करके लग इस तरह से पॉलिश्ट लैग मिलेंगे आपको जिसके क्वाल्टी बहुत अच्छी है इसके साथ आपको थ्री यह वारंटी मिलेगी जो कि आपको कोई और ब्रेंड नहीं देगा इस सोफ़े की जो में फीचर्स है वो है कि हाई देंसिटी पीउ फॉर्म के साथ यह आपको मिलेगा मॉल्फे नो शें शिनाइल फैब्रिक के साथ यह आपको मिलेगा फॉर सॉफ्ट अन फ्लश फिलिंग सॉलिड वूड स्ट्रक्शर है जिसे की यह बहुत ही स्टुड़ी एंड दूरेबल रहता है यह सोफ़ा आपको डिफरेंट वेबसाइट पर अबलेबल मिल जाएगा सेवन्थ हेवन की अपनी वेबसाइट है वहाँ से भी ले सकते हैं प्लिपकार्ट, Amazon, Pepper Fry, Wooden Street and Urban Ladder पे भी अवेलेबल है लिंक सारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगे सेवन्थ हेवन के पास बहुत सारे अलग-अलग डिजाइन और कलर्स अवेलेबल है इन सोफो में अगर पूरी तर से सैटिसफाइड हूँ with its quality अगर आप भी एक अफोर्डेबल रेंज में अच्छा सोफा देख रहे हैं तर आपको सेवन्थ हेवन की वेबसाइट जरूर एक्स्पूर करनी चाहिए बहुत अच्छी रेंज में अच्छी क्वालिटी के सोफ़ आपको मिल जाएंगे टोक्यो कलेक्शन के इलावा इनके पस रियो, बरलिन, मिलान एंड लिस्पन कलेक्शन भी अवेलेबल है इसके इलावा आपको sofa कम बैट की भी अच्छी रेंज देखने के लिए मिल जाएगी मेरी लास्ट वीडियो में मैंने आप लोग के साथ रियो कलेक्शन से टू स्रीटर सोफा शेयर किया था आप लोग मेरी वाली वीडियो भी जाके देख सकते हैं वो भी काफी अच्छा सोफा था और इनके जितने भी सोफे हैं क्वालिटी बहुत अच्छी है बहुत सर्डी है मेरे एक्स्पिरिंस बहुत अच्छा रहा है इन दोनों ही सोफो के साथ तो मैं आप लोग को रिकमेंट करती हूँ कि अगर आप कुछ बजट में देख रहे हैं तो इनका एक्स्पोर करें गेस बेडरूम का जो एंट्रिंस था वहाँ पर भी लाइट अट करनी थी और काफी टाम से यह पैंडिंग था तो फानली हमने डिसाइट कि है कि यहाँ पर भी हम लोग आएकिया से यह ट्रैक लाइट करेंगे जिसमें कि आपको टू बल्प्स मिल रहे हैं यह राउंट 749-99 के राउंट है इसका भी लिंक में आपको आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगी तो अगें जो अरबर में अपनी सिट इलेक्टरेशन आये थे में बहुत अच्छे से यहाँ पर इसको फेट कर दिया है यहाँ पर इस पेस छोटा था तो दो वर्प की ट्रैक लाइट बहुत पॉफेक्टली फेट हुई थी यहाँ बहुत अच्छी लाइट यहाँ पर थो क्या पर यह एक हैंगिंग लाइट दिखने करने मिली जो मुझे काफी अच्छी लगी तो इस लाइट में जो आपको कॉट मिलेगी वह अल्मूस्ट देड़ मीटर लंदी है तो आप बहुत अराम से इसी किसी भी स्पेस में हैं कर सकते हैं लेंथ को आप एड़्जेस कर सक आपको 899 में मिल जाएगा आइक्या पर इसका लिंक में आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगी हमने इस मिर्ट के साइड में इसको हैंक कर वाया है हाइट में इसकी जो लैंथ है वो मैंने अच्छे से अच्छे कर वा ली थी अपने अकॉर्डिंग यहां पर इसका जो फानल लुक है वो कुछ इस तरह से आ रहा है जो मुझे बहुत संदर लगा लाइट आउन करने के बाद बहुत संदर लग रहा था बैट साइट पर लगवाएंगे तो वहां पर भी अच्छा लगएगा आपको यहां पर बल्ड एड करने के बाद कैसा लग रहा है अगर वीडियो अच्छी लग रही हो देन प्रीज इद लाइक बटिन कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि यह न्यूव एडिशन से आपको कैसे लग रहे हैं नेक्स मैंने अमेजोन से मगवाए हैं यह वालपेपर जिसका लुक जो है वो वुड की तरह आ रहा है तो बेसिकली मुझे अपने बैलकनी का थोड़ा सा मेकोवर करना था वहां पर एक पैच है जो की वाइड था वहां पर वाइड वाइड वॉश हम दो नहीं करभा पाए तो यहां पर मैं आपको इंस्टॉल करके दिखा रही हूं तो यह एक फॉर्म वाल पेपर है जिसे कि आप सीलिंग पर या फिर वाल पर लगा सकते हैं बेडरूम वाल पर या बैलकनी में नहीं पर भी अगर आपको एक अच्छा सरलुक क्रेट करना है तो इन वाल पेपर्स का आप यूज कर सकते हैं एमेजॉन पर ये मैंने मगवाए हैं पैक आप फाइफ इन रूपीस थाउजन नाइटीन नाइट आप अपनी नीट के अकॉर्डिंग मगवा सकते हैं तो पैक आफ फाइफ जो है वो सिफ मेरी आधी बैलकनी ही कवर कर पाया है तो पैक आफ फाइफ मैंने अगेइन जो है फिर से और किया है इसका फाइनल लुक मैं आपके सांथ दूसरी वीडियो में शेयर करूंगी यहां पर मैंने एक लाइट भी एड़ करवाई है यह ला पाया है अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो दिन प्लीज हिट लाइक बटन कमेंट करके मुझे जरूर बताना कि आज की अडिशन आपको कैसे लगे सारे ही प्रोड़क्स के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूँगे कुछ भी पर नियों है तर प्लीज सब्सक्राब तो मैं चैनल एंफिट अब बाइल आपको मैं तकि मरी सारे वीडियो के अप्रेट सबको डैम प्रोड़क्स हो जाए